फ्रैंस मारियो में आजम बात करेंगे इस डाकट कमपनी के बारे में जिसने 2018 में 26% का डिविडेन दिया था और अब इस कमपनी के financial results भी आने वाले हैं और कमपनी डिविडेन भी देने वाली हैं इसी के बारे में बात करेंगे इस company का market cap देखेंगे तो 25,000 करोड का market cap है 10 रुपे का face value है लेकिन अगर stock देखेंगे तो काफी बढ़िया चला है last 5 years के अंदर तो 5-6,000 के करीब ये stock चलता था और इसने high बनाया 30,000 के भी उपर और अब फिर से ये stock जो है अच्छे level पर मिल रहा है और मेरे हिसाब से ये एक अच्छा मौका भी बन सकता है लेने का और आप देख सकते है 22,600 के करीब यह चल रहा है और company है page industries limited इसका अगर low देखेंगे तो 18,000 का रहा और वहाँ से फिर जो है एक अच्छा movement पकड़ा है इस stock ने और अब इनके नतीजे भी आने वाले है इसका high देखेंगे तो 36,000 का है 52 week का और इसकी अगर आप financials की बात करेंगे तो September quarter में थोड़े नरम रहे थे financials तो उसी के कारण जो है थोड़ा pressure दिखाई दिया था लेकिन अब जो December के results आएंगे तो उमिद है कि यहां से sales का turnover भी बढ़े और net profits में भी अच्छा इधाफा हो इसका sales का turnover total देखेंगे तो 701 करोड का था September में और June के अंदर 822 करोड का और अगर आप net profit देखेंगे तो 92 करोड का रहा था और June में 124 तो यहां से अगर बढ़ जाता है net profit revenue तो इस stock के अंदर एक अच्छा moment भी देखने को मिल सकता है जो की 25,000 तक easily ले जा सकता है और इसका अगर आप dividend की बात करेंगे तो 2018 में आप देख सकते हैं easily इस company ने काफी अच्छा dividend दिया था तो यहां पर अब कुछ error है तो उस हिसाब से यह dividend का option आप थोड़े टाइम में देख सकते हैं easily 26% का dividend दिया था और 1100% का इसके अंदर special dividend भी था और अब जो company की board की meeting है वो हने वाली है 14 February 2019 को तो उसी के अंदर जो है financial results भी डिकलेर किये जाएंगे और जो interim dividend है वो भी company declare करने वाली है और dividend का जो record date होने वाला है वो 22 February 2019 तो यह आपको ध्यान में रखना है अगर आपके पास यह stock है या लेते हैं तो आज इसी के बारे में बोलना था था कि आपको भी idea आ सकें इस stock के बारे में और वीडियो अच्छा लगा हो तो like करेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा चले ठेंक्यू